पूर से विशाल वैरिष्टो की रिपोर्ट डीडी नियूज से लोक्षबाच चुनाव के दूसरे चेर्ण में राजिस्तान की 13 लोक्षबाच चीटो पर चुनाव होना है और उसी में राजिस्तान की चितोड़ गर्भी सामिल है यहां से भारतिय जनता पार्टी की तरफ से प्रदेश सद्यक सीपी जोसी लगातार तीसरी बार हैट्रिक जीत दर्ज करने के लिए चुनावी मैदार में आये बात करते हैं सर लगतार आप धूप हो आंधी हो तुपान हो चिल्चिलाती धूप में बदताओं के बीच जा रहे हैं और बड़ी भीर जो उमड़ रहे हैं उसका क्या संदेश हम देखें देखें यह नरंद्र मोदी ज प्रति विश्वास है 25 साल से जो सरकारे देश में काम कर रही थी उन्होंने किसान और गरीब की इतने वर्शों तक चिंता क्यों नहीं कि अखिर क्या कारण है कि बचपन साल से जादा मोदी जी ने दस वर्शों में करके दिखाया इसलिए यह तूट विश्वास गाव सुदूर गाव धानी में बैठा व्यक्ति बुजर्ग माता बहन युवा भी कहता है किसान भी कहता है गरीब भी कहता है अब की बार चार सो प बाना है तो बाई-पास वी बने है तो रिंग रूट भी बनी है यहां केंडरी विद्याले भी बना रवद्याली बना नवज्दिय विद्याली बना तो पासपोर्ट आफिस बना है यहां आजादी के 55 सालों में जितना किसफ़चल खराबी का मौजा नी मिला उस से जदा दस वर्षों में किसानों के खातुम आया है पहला कोई प्रधान मंद्री है जो किसान के खाते में सीधा स्थेजार पर साल के डालते हैं तो कंग्रेस इतने सालों से क्या कर रहे हैं चित्तोड की धरती सम्मान और स्वामिमान के लिए जानी जाती है आगामी 26 अप्रेल को बंदा आता हूंगा सम्मान और स्वामिमान किदर जाए अकबर महान बने इस दिशा में भारत को बढ़ते वे देख सकते हैं चुनावी प्रचार के दोरा हमने लोगों से समवाद किया भी ते पांस साल में यहां से में आए वो स्वेम सहकारता मंत्री थे कितने किसानों का करजा माफ किया आज पूरे प्रदेश का किसान कह रहा है कि इतने किसानों ने आत्पत्या कि उसका जिम्मेदार कौन है जमीन एलोटमेंट में गोटाला मिड़े मिल में गोटाला सहकारता में भरती का गोटाला और अब दिन चलंग करता हूं अभी सामने नहीं आया है नहीं किसी भी जाँच को तयार है हमारा पार्टी का कोई भी नेता तयार है तो यह तो चित्तोड़ गर्से भारति जनता पार्टी के प्रिक्यासी सीपी जोसी जिनका माना की भीते दस साल में किये विकासकारी की बदूलत ने कियो जनता के भी प्रिचार करने जा रहे है बलकि अगली बार भी भारी बहमत से जीत को लेकर पूरी तरह आस्वस्त है मिरस्वगी कमरामेर गोरवगरी के साथ में ओपी आदाओ डीडी न्यूज बेगू चित्तोड़गड और केरल के तिरूवनंद पुरम में कॉंग्रिस निता सचिन पाइलट ने कहा